हेलो फ्रेंज माइन विजिए वर्थन वेलकम नमाइच चनल एथिकल हर्ष तो फ्रेंज इस विडियो में हम डीवी डब्ली एकी धर्ड मॉडियो जो कि सी एस रएफ उसको हम लो लेवल पे सॉल्व करेंगे तो सी एस रएफ हमारा एक टाइप का अटैक होता है वेब अटैक होते हैं जिसको हम one click attack भी बोलते हैं session riding के नाम से जानते हैं seasurf seasurf नाम से जानते है xsrf तो इतने सारे नाम है इसको कोई भी इसको नाम से पैचान सकते हैं तो फेले इसका मैं थोड़ा सा concept आपको बता देता हूँ कि इसमें होता क्या है तो मान लो एक attacker है ठीक है यह है हम हमारा विक्टिम अब क्रोस साइट रिक्वेस्ट फॉर्जरी मतलब कि एक किसम का दोख है तो इसमें क्या है इसमें जो हमारा अटैकर है ना वह सबसे पहले विक्टिम पर आते हैं ठीक है विक्टिम पे जैसे मालो आप कोई भी विक्टिम है वह एक बैंक की साइट पर जाते है ठीक है तो कुकी इंटिफाई करती है कि यह तो रोज आने जाने वाला बनता है तो वो की जब भी हम किसी वेबसाइट पे जाते हैं तो हमारी कुकी जनरेट हो जाती है तो मालो वह विक्टिम बैंक पे डेली विजिट करता है तो मतलब ब्राउजर से बैंक की वेबसाइट पर डेली विजिट कर रहा है तो अब यहां पर हो क्या रहा है कि उसका पासवर्ड तो उसका सेव है मतलब वो अथेंटिकेटिकेटिड यूजर है तो हमारा यहां पर attacker जो है ना वो CSRF attack करके वो उसके द्वारा मतलब की attacker क्या करेगा attacker एक link भेज़ेगा manipulated link मतलब की वो उस link के अंदर कुछ चीजे अपनी add कर देगा कुछ coding जेडगर के link है तो वो उस link को जब उस link पर click करेगा तो वहीं पर दोखा खाज़ेगा जब वो link पर click करेगा तो attacker ने जो manipulate किया होगा मतलब उसके bank की यह डाला होगा कि मानलो bank में transaction होज़े कि वो उस पर link पर click करे और bank की website पर जाए वहां से transaction होज़े और transaction होके वो पैसा मे ठीक है मतलब इसने attacker ने खुद bank की website पर जाके कुछ ऐसा काम नहीं किया इसने victim के द्वारा करवाया क्यों करवाया क्योंकि victim तो authenticated user है bank के लिए मतलब bank को तो पता है कि यह तो यार अपना customer client है तो यह तो आए जाए कोई दिक्कत नहीं इसका तो राइट है ना कि इसके बस password ID है तो इसका राइट है तो attacker ने victim के द्वारा मतलब bank से transaction करवाया उसी के द्वारा और अपने account में तो यह cross site request फॉर्ड ज़री है तो यहां पर हम DVWA lab में उसको एक किसम का password चेंज करने वाला concept करेंगे ठीक है तो सबसे पहले मैं login करता हूं तो login का ID है admin और password है password ठीक है ने DVW security में गया और इसको low select किया क्योंकि सबसे पहले हम low करेंगे तो brute force और command injection में आपको पहले भी बूरा complete करवा चुको तो अब CSRF में आ गए हम अब यहां पर क्या कह रहा है कि change your password admin तो मैं यहां पर कोई भी new password लिखूंगा और वो दोनो मतलब 1245 यहां पर 1245 और चेंज करूँआ तो वो change होजएगा guaranteed ठीक है तो अब हम क्या करेंगे मानलो एक victim है उसको हम क्या करेंगे यह link देंगे वो इस website का मानलो authenticated user legitimate user legitimate मतलब कि वो उसके browser पे यह website वो daily मतलब उसके cookie बनी हुई है और उसका password उस पे save है तो वो authenticated user है एक्दम मतलब कि वो आ जा सकता है उसक से मानलो facebook की है तो हमें उसका password direct change करवाना है तो हम क्या करेंगे हम एक ऐसा link generate करेंगे ठीक है सबसे पहले इसका अगर source code देखेंगे तो यहां पर हम देखेंगे कि कोई security नहीं लगी हुई हम simple जो चाहते हैं वो हम कर सकते get request है यह simple ठीक है बस हमें password दो password हमें match करवाने है व तो अब हम क्या करते हैं मैं मैं यहां पर क्या करूंगा मैं यहां पर 123456 और 123456 अब इस request को मुझे intercept करना है तो जब मैं change पिक और सुरी यह password change हो गया और मैंने यहां पर proxy नहीं set करी थी ठीक है कोई बात नहीं दुबारा कर देता है अब password हमें पता है 123456 चेंज हो चुक है कोई बात नहीं हम यहां पर कर देते हैं admin और admin ठीक है अब मैं यहां पर proxy set है और intercept को on कर देता हूं और मैं यहां पर change पर क्लिक करता हूं तो आपने दिखा कि यहां पर request मैंने intercept कर ली अब यहां पर देख रहे हो कि new password admin और confirmation मतलब admin मुझे admin चाहिए तो अब मुझे क्या करना है यहां पर right click करना है engagement tools पर जाके generate CSRF POC तो यह proof of concept मना देगा मुझे इसको copy करना है HTML को ठीक है इसको मैं close कर देता हूं यहां पर आया और यहां पर मैं एक document create करता हू empty file अब इसको मैं CSRF या कोई भी नाम से इसको मैं save कर देता हूं but extension HTML हो ठीक है मैंने इसको open किया यहां पर आके मैंने इसको paste कर दे जो CSRF की हमारी POC थी अब आपको जो भी password आपको रखना है ना उस victim का कि आप चाहते हो कि जैसे वह इस link पर click कर उसके password change हो जाए तो यहां पर आप करते हो जैसे मैं यहां पे कर देता हूं admin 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 run देता हो findings then it to me कि माइन अब मैने admin admin कर देंब मैं इसको save कर दिया तो own websiteojow website पर आता हो मैं अपने और इसको drop कर देता हूं और intercept off कर देता हूं और एक बार मैं यहां पर आकर बैक करता हूं ठीक है अब करना क्या है गाइस simply कुछ भी नहीं बस उसको यह आपने फाइल भीजनी है ठीक है कि आप मैनुपलेट करना है कि वह इस फाइल को ओपन करें और इस पर क्लिक कर दें और जैसे ही वह करेंगा उसका पासफ़र्ट चेंज हो चेंगा यह हमारी सब्सक्राइब क्योंकि आपने उससे ही सब कुछ करवाया क्योंकि वह लेजिटिमेट यूजर था आपके पस उसका पुराना पासफ़र्ट नहीं था कि आप वह वह कि आप लोगिन तो नहीं थे उसकी आईडी में तो जैसे जैसे मानलो उसने इस पर डवल क्लिक किया ठीक है अब यहां पर इसके समय ऐसे कुछ रिक्ट अंग ती आपने उसको मैने बड्यकूरा तो चब क्लिक करो उपर्सक्राइब का क्लिक किया तो पासवर्ट हो चोकर चेंग और हमने कौनसा पासवर्ट ढला था उसको जब डिया था तो हमारी फाइलमे था तो अब मैंने डाला 123456 को हमने ये भी डाला था ना पासवर्ट तो मैं इसको आप के सामने copy करता हूं और यहाँ पर paste करता हूं तो जब मैं log rang करता हूं तो आप वो दिखा रहा है कि log in paid क्योंकि हम एंगहे पसफर करता, हमने क्या लोगिन हो चुका है मतलब इसका मतलब जिस इंसान को हमने लिंक भेजा था इस वेब साइट का मैं पासवर्ट चेंज करवाना था तो वो उसका पासवर्ट चेंज हो गया और वो हमारे पास आ गया thanks for watching my video please subscribe my channel for more videos and press the icon button for new notification